Hello students, मैं मिथिलेश माही। ये Partial Differential Equation का तीसरा क्वेश्चन है। इससे पहले हमने क्वेश्चन नंबर वन टू अच्छे से समझा के पढ़ा दिया है और वीडियो अपलोड है और इसके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने उसका लिंक भी दे दिया है, उसे भी जाके आप देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। और ये B.Tech 3rd सेमेस्टर के स्टूडेंट के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, engineering Mathematics 3rd, जो B.Tech 3rd semester में चाहे रेगुलर स्टूडेंट है या फिर लैटरल एंट्री से जिसका एडमिशन हुआ है उसके लिए। ये तीसरा क्वेश्चन है। कहता है कि सॉल्व करने के लिए ये Partial Differential Equation है, वो भी कैसा, Linear Partial Differential Equation है। Linear Partial Differential Equation को सॉल्व करने के लिए हमें पांच स्टेप को अपनाना पड़ता है। पांच स्टेट नहीं, स्टेप कहते हैं, ठीक है। पांच स्टेप क्या है स्टूडेंट्स, फाइव स्टेप। वो पांच स्टेप में पहला स्टेप है आपका लेग्रांजे इक्वेशन के फॉर्म में लिखने के लिए, यानी P P plus Q Q बराबर आर के रूप में, यानी ये जो क्वेश्चन है उसे हमें इस फॉर्म में लिखेंगे। दूसरा स्टेप होता है इसको स्टूडेंट्स लेग्रांजे एक्सिलरी इक्वेशन के रूप में लिखने के लिए, वो होता है डी एक्स बटे पी बराबर डी वाई अपॉन क्यू बराबर डी जेड अपॉन आर के रूप में। और तीन इक्वेशन है, और तीन इक्वेशन को हम क्या करेंगे, दो दो इक्वेशन को लेके कंपेयर करेंगे, यानी तीसरा स्टेप में दो दो इक्वेशन को लेके हम कंपेयर करेंगे और कंपेयर करने के बाद इंटीग्रेशन दो बार निकालना पड़ता है। पहला इंटीग्रेशन से हम सी वन फाइंड करते हैं, दूसरा इंटीग्रेशन से हम सी टू फाइंड करते हैं। C two C, C one C two find करने के बाद चौथा स्टेप में हम जनरल इक्वेशन के रूप में इसको लिखते हैं यू भी के रूप में। किस रूप में, यू भी के रूप में। और पांचवा स्टेप में कंप्लीट सॉल्यूशन स्टूडेंट लिखते हैं वो फाई यू भी के रूप में, ठीक है। तो ये पांच स्टेप आप अपनाते हो तो ये क्वेश्चन आसानी से सॉल्व हो जाएगा। अब ये सारे चीज़ के बारे में हमने अच्छे से बताया है वीडियो लेक्चर दो और तीन में, ठीक है। इसमें देखिए ये क्वेश्चन ऑलरेडी पहले से कन्वर्ट है किसमें, पी क्यू के रूप में। देख रहे हैं यहाँ पे पी और क्यू है, यहाँ भी देखिए पहला पी क्यू है बराबर आर, यानी ये ऑलरेडी कन्वर्ट है लेग्रांजे इक्वेशन के रूप में, तो हमको इसको कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है। तो यहाँ पे लिखेंगे चूंकि कैपिटल पी, कैपिटल पी बराबर क्या, अब देखो यहाँ पे क्या है one P plus three Q बराबर ये टोटल आर के रूप में, ठीक है। तो ये स्मॉल पी के साथ में क्या है, वन है, यहाँ पे कुछ नहीं है तो वन है मल्टीप्लाई, यहाँ पे हो जाएगा one. Capital Q, capital Q, या फिर यहाँ पे लिख देते हैं this equation, this equation always always in Lagrange Lagrange equation के फॉर्म में, यानी P P plus Q Q बराबर आर के रूप में। अर्थात चूंकि कैपिटल पी बराबर कितना है वन, कैपिटल क्यू बराबर कितना है थ्री, और आर बराबर क्या, ये टोटल, यानी five Z plus ten Y minus three X. ठीक है, अब हम इसको लिखेंगे दूसरा स्टेप, उसको कहते हैं Lagrange auxiliary equation. Using, using Lagrange auxiliary equation, वो होता है डी एक्स अपॉन पी बराबर डी वाई अपॉन क्यू बराबर डी जेड अपॉन आर के रूप में। अब हम इसमें क्या करेंगे, पी क्यू आर के जगह पे जो यहाँ पे आप लिखे हो उसको पुट कर दीजिए ईमानदारी के साथ। वो ईमानदारी क्या होता है, वो ईमानदारी होता है वीडियो को लाइक करना और शेयर करना अगर समझ में आ रहा है तो। तो पी के जगह पे वन बराबर डी वाई अपॉन क्यू के प्लेस पे हम थ्री पुट कर देंगे बराबर डी जेड अपॉन आर के प्लेस पे ये आर है, आर के प्लेस पे ये टोटल लिख देंगे ना, five Z plus ten Y minus three X. अब यहाँ तक आ जाइएगा तो आपका ये दूसरा स्टेप कंप्लीट हो चुका है। तीसरा स्टेप कहता है इंटीग्रेशन करना। इंटीग्रेशन करने के लिए हम क्या करेंगे, इसमें से दो दो इक्वेशन को लेके सेलेक्ट करना है और उसको कंपेयर करना है, यानी वेरिएबल सेपरेबल मेथड के रूप में उसको कन्वर्ट कर देना है, सेपरेट कर देना है। सेपरेट करने के बाद इंटीग्रेशन निकालेंगे सी वन, और दूसरे बार फिर इसमें से कोई दो इक्वेशन को लेके कंपेयर करेंगे और इंटीग्रेट करके सी टू फाइंड कर लेंगे। तो तीसरा स्टेप हम जा रहे हैं अपनाने के लिए। तीसरा स्टेप के लिए क्या करेंगे, लिखेंगे चूंकि दो इक्वेशन को हम क्या करते हैं, फर्स्ट एंड थर्ड को कंपेयर करते हैं, क्योंकि दोनों में कांस्टेंट है, मजा आएगा सेपरेट करने में। ये हो जाएगा डी एक्स बटे वन बराबर डी वाई अपॉन थ्री। यहाँ से कोई दिक्कत ही नहीं है, थ्री को चाहो तो इधर भी रख सकते हैं या फिर इधर भी लेके आ सकते हैं। तो हो जाएगा three x three D x बराबर डी वाई। इंटीग्रेशन कर दीजिए, इंटीग्रेशन कर दीजिए। तीसरा स्टेप काम चल रहा है, इंटीग्रेशन बोथ साइड, दोनों तरफ इंटीग्रेशन कर देंगे, लिख भी सकते हैं उसको भाषा में। तो ये हो जाएगा थ्री डी एक्स बराबर डी वाई। इंटीग्रेशन कर देंगे तो कांस्टेंट का इंटीग्रेशन क्या होता है, जिसके रिस्पेक्ट हम इंटीग्रेशन करते हैं, तो ये हो जाएगा थ्री एक्स बराबर, यहाँ पे कुछ नहीं है तो वन है, तो वन का इंटीग्रेशन वाई के रिस्पेक्ट कहोगे हुआ प्लस सी वन। इसीलिए सी वन का वैल्यू मुझे चाहिए। एक चीज़ ध्यान रखिएगा, सी वन का वैल्यू हम निकालते हैं तो सी वन बराबर क्या हो जाएगा, थ्री एक्स माइनस वाई।
एक चीज़ गौर करिए, क्वेश्चन में कहीं ना कहीं ये चीज़ दिया गया है। कहाँ दिया गया है? टेन में। यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में क्या है, ten y minus three x है ना। अगर हमारा ये क्वेश्चन के सॉल्यूशन करने के बाद सी वन का value y minus three x आ जाता तो यहाँ पे हम डायरेक्ट पुट कर देते सी वन, लेकिन आया क्या है, थ्री एक्स माइनस वाई। आप जाइए इंटीग्रेशन के प्रॉपर्टी में, अगर हमें कुछ इस प्रकार का लाना होता तो हम सी वन जो है इस तरफ ऐड किए हैं, जरूरी नहीं है कि दाहिने तरफ राइट साइड में ही सी वन को हम ऐड करें। आपके मन पे डिपेंड करता है, क्वेश्चन सॉल्यूशन होने में इजी हो, सहूलियत हो, उसके लिए हम सी वन को वहाँ पे पुट कर सकते हैं। मतलब क्या, सी वन को हम एक्स के तरफ भी ऐड कर सकते थे ताकि थ्री एक्स उधर जाके माइनस हो जाता, तो वैसे वैसा ही कर दीजिए। यहाँ पे लिख देंगे हम सी वन बराबर वाई, इसीलिए सी वन का जो वैल्यू आएगा वाई माइनस थ्री एक्स। अरे बेहुदा, पटाखा फोड़ना बंद तो कर दो, हैं, कल वो फोड़ा आज वो फोड़ा। तो सी वन का वैल्यू क्या आएगा, वाई माइनस थ्री एक्स। अब समझ में आया, ये इंटीग्रेशन के प्रॉपर्टीज है। अब तीसरे स्टेप में ही हमें दूसरा बार इंटीग्रेशन करना है। कब कब करना है, इस दोनों में से, ये तीन इक्वेशन में से अब कोई दो को लेके कंपेयर करना है। फर्स्ट बार में तो हम फर्स्ट एंड सेकंड को लेके कंपेयर करके सॉल्यूशन किए, अब हम तीसरे के साथ में इस दोनों में से कोई एक को लेके कंपेयर करिए। तो हम, मेरा मन है पहला और तीसरा को लेके, कहोगे क्या है, क्योंकि इसमें वन है, इस पर कोई प्रक्रिया, इस पर कैलकुलेशन में कोई डेंजर होने वाला नहीं है, अंतर होने वाला नहीं है, ठीक रहेगा। अरे यार, यह हो जाएगा आपका डी एक्स बटे वन बराबर d z upon five z plus ten y minus three x. कोई दिक्कत? अब देखो वन का मतलब क्या, कुछ नहीं भाई, अंतर होने वाला ही नहीं है। यहाँ पे लिखेंगे डी एक्स बराबर d z by five z. अब देखो चौथा और पांचवा मिटा रहा हूँ, ये क्या है, जनरल सॉल्यूशन, एक है कंप्लीट सॉल्यूशन, ठीक है, बता देंगे। अभी तीसरा स्टेप ही चल रहा है, चौथा पांचवा चलने वाला है, प्लस टेन। अब देखो यहाँ पे बाबू y माइनस थ्री एक्स के बदले में हम डायरेक्ट सी वन पुट कर सकते हो, कहोगे हाँ, यही करने के लिए थोड़ा देर पहले समझा रहे थे आपको प्रॉपर्टीज इंटीग्रेशन का। तो y माइनस थ्री एक्स जो टेन के एंगल में है उसके बदले में हम सी वन लिख दें, लिख ही देना, कहोगे जरूरी है, एकदम जरूरी है, ताकि ये टेन सी वन जो है कांस्टेंट बन जाएगा। नहीं तो ये फंक्शन था, इंटीग्रेशन करना पड़ता, प्रॉपर्टीज बहुत सारा अपनाना पड़ता है, एक डेढ़ पेज लग जाएगा इंटीग्रेशन करने में, हो सकता है फंस भी जाए। इसीलिए y माइनस थ्री एक्स के जगह पे हम सी वन पुट कर देंगे। जब पुट हो गया ये सेपरेट हो चुका है। अब इंटीग्रेशन करने की बारी है, इंटीग्रेशन करने की बारी है तो ये हो जाएगा d x integration d z by five z plus ten C one. कोई दिक्कत यहाँ तक? अब देखिए नीचे में क्या है, five z plus ten C one, नीचे वाले पार्ट का डिफ्रेंसिएशन ऊपर है, कैसे? हाँ एक चीज़ इधर मैं मिटाऊंगा, जल्दी से इसको नोट कर लीजिए। तो करना क्या है, क्वेश्चन को सबसे पहले लेग्रांजे इक्वेशन के रूप में सेपरेट करना है, कन्वर्ट करना है, पहले से कन्वर्ट है इस रूप में, यही है लेग्रांजे इक्वेशन। अब हम पी क्यू और आर का वैल्यू लिख लेंगे, दूसरा लेग्रांजे इक्वेशन के रूप में लिखेंगे। लेग्रांजे इक्वेशन ये है, ठीक है, तीन इक्वेशन है, तीन इक्वेशन में से कोई दो, हाँ फिर पी क्यू आर का वैल्यू पुट कर दीजिए, ये रूप आ जाएगा। फिर इसमें से कोई दो इक्वेशन को लेके कंपेयर करेंगे जैसे मैंने किया, और जब सेपरेट हो जाएगा तो इंटीग्रेशन करके सी वन निकाल लेंगे। फिर ये तीसरे इक्वेशन के साथ इस दोनों में से कोई एक को लेके कंपेयर करेंगे जैसे मैंने यहाँ पे किया, और फिर यहाँ से हम इंटीग्रेशन करके सी टू फाइंड करेंगे। सी टू फाइंड करने के लिए फिर यहाँ पे देखिए एक प्रॉपर्टीज अप्लाई होने वाला है इंटीग्रेशन का, ठीक है, नोट कर लीजिए इसको, वीडियो को पॉज करिए और नोट करिए। अब क्या है इसमें प्रॉपर्टीज, नीचे वाले पार्ट का अगर डिफ्रेंसिएशन ऊपर में है ना, डिनोमिनेटर का डिफ्रेंसिएशन न्यूमरेटर में है, तो इसका आंसर लॉग के रूप में आएगा। जैसे कि अगर इंटीग्रेशन है one upon x plus five into d x, तो कहोगे कि नीचे वाले पार्ट का डिफ्रेंसिएशन ऊपर है, बिल्कुल है, क्योंकि x प्लस फाइव का जब डिफ्रेंशिएट करोगे तो x का डिफ्रेंसिएशन वन आ जाएगा और फाइव का हो जाएगा जीरो बराबर वन। देखिए तो इस वाले पार्ट का डिफ्रेंसिएशन ऊपर है, हाँ है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, लॉग x प्लस फाइव, मतलब नीचे लॉग के साथ में आ जाएगा नीचे वाला पार्ट। तो कहोगे सर क्या नीचे वाले पार्ट का डिफ्रेंसिएशन ऊपर है? है, नहीं है तो कर देंगे। कैसे? अगर मानिए ऊपर में द-, अ, वन है, नीचे है, ऊपर में x है, नीचे है x square plus four into d x. अब नीचे वाले पार्ट का डिफ्रेंसिएशन ऊपर है, बिल्कुल है। कैसे? एक्स स्क्वायर प्लस फोर, इसको डिफ्रेंशिएट करिए तो ये हो जाएगा टू एक्स प्लस जीरो बराबर टू एक्स। कहोगे ऊपर तो सर एक्स ही है, लेकिन इसका डिफ्रेंसिएशन टू एक्स आया, टू गया कहाँ? अरे बाबू इसको हम लिख देंगे वन बटा टू इंटू टू एक्स बटे x square plus four into d x. बात तो बराबर है। हमने क्या किया, न्यूमरेटर को दो से मल्टीप्लाई और दो से डिवाइड कर दिया, ऐसा करते आए हैं जिंदगी भर। अब इसका जो हो जाएगा ये हो जाएगा one by two into log नीचे वाला पार्ट यानी एक्स स्क्वायर प्लस फोर। ये इंटीग्रेशन का प्रॉपर्टीज था, मैंने थोड़ा आपको रिव्यू कराया पीछे से, क्योंकि इसको हमको इंटीग्रेशन करना है ना। अब यहाँ पे क्या है ये वाला पार्ट, कहोगे ये वाला पार्ट सर तो ये है वन बटा five z plus ten C one into d x. क्या नीचे का डिफ्रेंसिएशन ऊपर है? है। कैसे? अब देखिए यहाँ पे आपका है five z plus ten C one, इसको जब डिफ्रेंशिएट करेंगे तो फाइव जेड का डिफ्रेंसिएशन क्या हो जाएगा फाइव, और टेन सी वन कांस्टेंट है तो जीरो हो जाएगा, मतलब डिफ्रेंसिएशन पाँच हो रहा है लेकिन ऊपर में कुछ नहीं वन है।
यही काम तो करना है, पाँच से ऊपर गुना और पाँच से डिवाइड, मतलब क्या, इस वाले पार्ट को हम करने वाले हैं डी एक्स बराबर वन बटा फाइव इंटू फाइव बटे five z plus ten C one into D Z. ये सब क्या था, ये सब था कॉन्सेप्ट। अब देखिए यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ कुछ नहीं है तो वन है, वन का एक्स के रिस्पेक्ट एक्स हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा वन बटा फाइव, हम्म हम्म देखो फोर दो फोर दो, इसका इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा log five z plus ten C one अब plus C two. C two कहाँ से, दूसरा बार जब इंटीग्रेशन करेंगे तो हमें C two, C one C two का वैल्यू फाइंड कर, करना ही है Partial Differential equation में, किसमें, लीनियर में। यहाँ से हम लिख सकते हैं सी टू का वैल्यू क्या हो जाएगा, एक्स माइनस वन बटा five log five z plus ten C one है, सी वन एन है तो सी वन को सी वन नहीं रहने देंगे, सी वन का वैल्यू लिखना है यहाँ पे, ठीक है। यहाँ हो जाएगा कितना, y माइनस थ्री एक्स बराबर सी टू। ये निकल चुका है किसका वैल्यू, सी टू का। चौथा स्टेप में क्या था, जनरल सॉल्यूशन। जनरल सॉल्यूशन, चूंकि जनरल सॉल्यूशन या इक्वेशन लिख सकते हैं, जनरल सॉल्यूशन लिख सकते हैं, जनरल इक्वेशन लिख सकते हैं। जनरल इक्वेशन क्या होता है, ये होता है यू एक्स वाई जेड बराबर सी वन। सी वन का वैल्यू कितना, वाई माइनस थ्री एक्स। कहोगे यू क्या है, एक्स वाई जेड का फंक्शन है। सी वन क्या है, यू का एक्सिलरी कांस्टेंट है या फिर एक्स वाई जेड का कांस्टेंट है। और भी एक्स वाई जेड बराबर सी टू, भी क्या है, ये भी एक्स वाई जेड का फंक्शन है और सी टू भी का एक्सिलरी कांस्टेंट है। और इतना बराबर क्या आया, यह आया है एक्स माइनस वन बटा five log five z plus ten ten bracket y minus three x bracket बंद, ये आया। इसीलिए ये जनरल सॉल्यूशन हो गया। चौथा स्टेप, पांचवा स्टेप था कंप्लीट सॉल्यूशन, इसीलिए कंप्लीट सॉल्यूशन यानी आप आंसर मिलने वाला है। वो क्या होता है, फाई यू भी बराबर जीरो। अब फाई क्या है बाबू, ये है यू भी का फंक्शन। कोई कोई सर गुरुजी है लिखाए होंगे एफ यू भी बराबर जीरो, कहोगे कि सर आप फाई लिखाए हैं, गुरुजी लिखाए हैं एफ, कौन सही है, दोनों सही है। ये एफ भी फंक्शन है यू भी का, ये फाई भी है यू भी का फंक्शन। कहीं कहीं गुरुजी आपको लिखाए होंगे ए बी, जहाँ पे सी वन है वहाँ पे लिखाए होंगे ए, और जहाँ पे आपका सी टू है वहाँ पे लिखाए होंगे बी। कौन सही है, दोनों सही है।
रिप्रेजेंट कर रहे हैं यहाँ पे ना, माना कि एक्स वाई जेड, इसलिए टेंशन नहीं लेना। जब टेंशन नहीं लेना है तो करना क्या है, तो फाई यू भी बराबर कितना, जीरो। अरे बाबू फाई तो फाई रहेगा और यू भी किसके बराबर, यू सी वन के बराबर, अभी सी टू के बराबर, तो यहाँ हो जाएगा सी वन और सी टू बराबर जीरो। यहाँ आप खुशी मत मनाइए, अब एक स्टेप और लिखना है तभी आंसर होगा, क्योंकि सी वन सी टू को यहाँ से रिप्लेस करना है, एलिमिनेट करना है। तो सी वन का वैल्यू क्या कहोगे, y minus three x comma, bracket तो देना ही पड़ेगा ये वाला, कोमा, फिर सी टू का वैल्यू कहोगे एक्स माइनस वन बटा five log five z plus y minus three x बराबर जीरो। यही है, यही है, हम्म, गलती कर दी, गलती हुआ, क्या गलती हुआ, एक्स माइनस वन बटा five log bracket five z plus ten y minus three x, ये ब्रैकेट कभी कभी हाँ बराबर जीरो। हम तो बहुत पीछे तक दिए हैं, उधर कर दिख रहा है थोड़ा सा कैमरा, आ हा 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 हा, सॉरी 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 सॉरी, हाँ देखिए दिख रहा है, हम्म, थोड़ा कैमरा को हमने इधर घुमाया है ताकि ये चीज़ आपको दिखे, ठीक है। तो ये है कंप्लीट सॉल्यूशन। कंप्लीट सॉल्यूशन पांचों स्टेप देखिए हमने लिखा है। तो आपको जब भी Partial Differential Equation का क्वेश्चन सॉल्व करिएगा तो स्टेप को दिमाग में रखिएगा। जब आपको स्टेप दिमाग में रहेगा ना तो लाइन बाय लाइन क्वेश्चन बनते चला जाएगा, आपको पता चलेगा हमने किस स्टेप को छोड़ा है या कौन सा स्टेप को पूरी तरह से कवर कर लिया। तो किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको पता रहना चाहिए स्टेप। स्टेप जब याद रहेगा ना तो आप बनाते चलोगे और आपको पता रहेगा कि कौन सा स्टेप हमने छोड़ा है या फिर कौन सा स्टेप को हमने कंटिन्यू कर लिया है, ठीक है। चलिए ये तीसरा क्वेश्चन था। अगले वीडियो लेक्चर में हम चौथा क्वेश्चन भी सॉल्व करते नजर आएंगे, ठीक है। ये अच्छा से अच्छा क्वेश्चन सॉल्व यहाँ होगा जो एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। बी एस, बी एस ग्रीवाल का ये क्वेश्चन है, ठीक है, B.Tech 3rd semester के लिए। Thank you.